नमस्कार आज हम बात करेंगे कोई भी राजे सरकार का करमचारी राजस्तान सरकार का करमचारी जो अपनी साथ वरस की सेवा पूर्ण करने के पशाथ साथ वरस की आयू पूर्ण करने के पशाथ शेवा निवर्त होता है उस दर्मियान उसे कौन-कौन से लाब राजे सरकार क कि वर्षे दे होते हैं और कितना अमाउंट उन्हें दिया जाता है और उसकी गणना केशे की जाती है आज हमें कुदार्ण के माध्यम से समझेंगे कि एक राजय सरकार का करमचारी जो 1987 में यानि कि 1987 में नियुक्त हुआ और 2024 में वो शेवा निवर्थ होने जा रहा है और इत उनकी गणना केशे की जाएगी तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले एक सरकारी करमचारी जिनकी प्रथम नियुक्तिति थी है वो 29 दिसंबर 1987 है और शेवा निवर्थ हो रहा है यानि कि वर्तमान की ही बैसिक जो 31 मारश तक रहने वाली है जो है 80,200 रुपे और शेवा निवर्थी पर जो कोई सरकारी करमचारी जाता है तो उसे कुछ लाब दिये जाते जिसे SI की रासी का भुगतान होता है जीपीएफ की रासी का भुगतान होता है और PL जो उपारजित अवकास उसके खाते में जो क्रेडेटेड है उसका नकद भुग इसका भुगतान किया जाता है और इसके साथ ग्रेजुटी का भी भुगतान किया जाता है तो अलग-अलग प्रकाश्य हम समझेंगे कि कौन सी मद में कितनी राशी का भुगतान किया जाएगा अब जैसे कुछ राशिया एशी होती है जो सरकारी करमचारी अपने शेवा काल के दोरान राशी को अपने वेतन में से जमा करता है यानि कि उसका प्रतिमा उस मद से डिडेक्शन किया जाता है जैसे मान लीजी अगर कोई करमचारी ओपेश के इंतरगत आता है तो वो GPF कटोती करवाएगा क्योंकि 1987 में नियुक्ती है तो वो ओपेश के इंतरगत ही आता है तो वो GPF की कटोती करवा रहा है तो उसे ब्याज सहीत GPF की रासी का भुगतान किया जाएगा तो GPF इस करमचारी के शंदरब में देखें तो इनकी खाते में वर्तमान में GPF की रासी है वो 27,75,678 रुपे वर्तमान में है तो हो सकता है कि 31 मारस 2024 तक इस रासी में थोड़ा सा इजाबा हो जाए क्योंकि इसमें मिलने वाला जो ब्याज है वो भी इसमें काउंट हो जाएगा ठीक है इसके बाद में SI, State Insurance State Insurance दरसल सेवा निवर्ती के शमें maturity के अनुसार दिया जाता है क्योंकि इसमें इसा माना जाता है कि जैसे आप सेवा निवर्त जब हो रहे हैं 16,37,158 और यह भी एज आजे करमचारी की रूप में प्रती माह इसकी डिडेक्शन है वो उसकी सेलेरी में की जाती है तो यह दो राशिया है जो अपने सेवा काल में जिस राशी का वो डिडेक्शन करवाता है अपने वेतन में प्रती माह तो सेवाकाल के दुरान जो करमचारी ने प्रतिमार डिडेक्शन करवाया है उसे ब्याज और बोनस सही थे वो रासी का भुगतान राजे सरकार की और शी दिया जाता है इसमें जीपिएफ में लोन की शुविदा अपलब दे ये पहले इस्थाई और इस्थाई दो लोन दिय अबिबधाना होता है तो ये सीधे तोर पर करमचारी की खाते में हिंंडिल जमाAKI होती इसका सरकार बोनस और ब्यास देती ये तो दो राशया होगी इसके बाद में कुछ राश्या जो आपकी अंतिम व्यतन और निरधारित करती है माली जी आपका जोंतिम व्यतन जब आप सिवा निवर्थ हो रहे हैं उससे में आपका वेतन क्या है उसके आधार पर आपकी वो रासी नरधारित करेगी कि कितना माउंट आपको मिलने वाला जो प्रतेक करमचारी को अलग-अलग होता है एक होती है पैंशन की विक्री या कम्यूटेशन और सरकार ये आपको ओफ्सें देती है कि आपका जो पैंशन की बेशिक है उसका अधिक्तम एकप्टे-30 भाग जानी कि 33-प्रतीशत इसे का आप कम्यूटेशन करवा सकते हो तो गुल वेटन है तो यह इस इस्तिति में आपका जो पेंशन का बेचिक होगा वो 40.100 रूपे का 33 परश्फे यहां पर आ जाएगा का 33 परश्फ रूपे इसको निकालने के लिए फॉरमूला यहोगा है यह जो फेक्टर होता है कमेटेशन फेक्टर होता है वो दिर्धारित है पहले से ही वो डिपेंड करता है कि जब आप सिवा निवर्त हो रहे तो उस समय आपका उस समय से अगला जन्म वर्ष कौन सा होगा तो हमने एकशट यहां पे लिए एकशट पे है जो नव पॉइंट ए क्या सीगा एट वन का आता है तो इस इस्तति में यहां जब हम केलकुलेशन करते हैं तो पंद्रा लाख शतावन अजार साथ सो नवासी रुपे हैं जो नहें पैंशन कम्मिटेशन की रूप में दिये जाएंगे मतलब पैंशन कम्मिटेशन निकालने के लिए यह की समंदित सरकार की और से आपको कुछ अवकास अरजित करने का अधिकार देती हैं प्रती वर्ष में 15 पियल आप जोड सकते हों अगर आप अध्यापक है तो और अने किसी भी ऑफिश में कारे करते हैं तो तीश जोड सकते हैं किसी भी करमचारी को अधिक्तम है वो तीश लिदे होती है और कुछ के मामले में है तो 42 भी होती है जिसे कि सस्तर सीमा बलवाले हैं इनके है वो 42 रहता है ठीक है तो ऐसा हम होता है कि जब आप सिवा निवर्थ हो रहे होते हैं तो उस समय अधिक्तम 300 दिन आप उपर जित अवकास की रूप में आपके खाते में जमा को रखषकते हैं तो 300 दिन का अधिक्तम रूप में आपको भुगतान किया जाएगा 300 देखा जाए तो इस करमाचाविको 300 दिन का वेतन यानि कि 300 PL का बुक्तान है वो PL का जो बुक्तान किया जाएगा वो हमेशा basic plus DA के अनुसार किया जाएगा HRS में count नहीं किया जाता है तो 300 दिन का वेतन इनका होता है 11,70,920 रुपे आज की basic के अनुसार ठीक है और हो सकता है कि मार्च महीने में जब वो शिवा निवर्थ हो रहा है तो उसमें DA रेट भी बढ़ दे बढ़ा दी गई हो तो उसके बाद में area रूप में उससे पेसे है वो मिल जाएंगे बाद में उसका है तो recalculation होने के पसाद उसे area रूप में भुक्तान हो जाता है अब एक होते है ग्रेजेटी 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 आ दरसल्ली बढाव की श्यवा करते इस बह्सकों क परदान कि की जाती है और इसमें अगर हम देखें इस करमचारी के शंदर में तो आप वर्तमान में राजस्तान में है जो गिर्जेटी की सीमा अधिक्तम 20 लाख रुपे हैं इससे पहले 10 लाख थी अधिक्तम 20 लाख रुपे और आपको साड़े सोला महीने का वेतन दिया जाएगा साड़े सोला महीने मतलब अगर आपकी सिवा आवधी 25 या 28 साल से कम है तो अनुपातिक रूप से आपकी उसमें है वो कम होती जाएगी उसमें आप देख सकते हो ठीक है तो साड़े सोला महीने का वेतन इनका होता है 19 लाख 32,000 और 18 रुपे इस प्रकार से एक राज-सर्कार का करमचारी जिसे सेवा निवरती के समय है अब अगर हम कुल इनको टोटल करते हैं तो 91 लाख रुपे इनको सेवा निवरती के समय राज-सर्कार देगी जो जिसमें से दो राशिया है वो राजे सरकार की और से नहीं बलकि करम चारी ने स्वयम ने जमा की है यह जो दो राशिया है यह तो 27 लाक और 16 लाक ठीक है तो यह दो राशियों को छोड़ कर देखा जाए तो इनको कुल है वो लगवग 50 लाक से उपर की राशिय का भुगतान राजे सरकार की ओर से किया जाता है जब सिवा निवर्त होता है तो उस तरह प्यान ताज के लिए इतना ही धन्यवार